अस्सलाम वालेकुम, welcome to yaskitchen. आज हम बनाएंगे chocolate fudge cake जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चॉकलेटी होता है, ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ले लिया है टोटल 250 ग्राम डार्क और मिल्क chocolate कंपाउंड। ठीक है, इसे मैंने यहाँ पर मिक्स कर लिया है, आपको जो भी पसंद है आप वो ले सकते हैं। ठीक है, डेढ़ कप मैदा ले लिया है, इसे अच्छे से छान कर ले लें। One tablespoon cocoa powder add करेंगे, बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून और quarter teaspoon baking soda add करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कर लें। ठीक है, chocolate को हम क्या करेंगे, मेल्ट कर लेंगे। ये देखें, मैंने यहाँ पर बटर ऐड कर दिया है, 50 ग्राम अनसॉल्टेड बटर, इसे माइक्रोवेव में मेल्ट कर लिया है। अगर आप चाहें तो डबल बॉयलर में भी मेल्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप मेल्ट कर कर रेडी रख लें। ठीक है, ये देखिए मैदे में हम क्या करेंगे, हाफ कप टोटल मैंने यहाँ पर मिल्क का यूज़ किया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे। ठीक है, इसका एक बैटर बना लेंगे। ये देखें, अच्छी तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया है और इसके अंदर हम मेल्टेड जो हमने chocolate मेल्ट कर लिया था वो इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, बहुत ही yummy लग रहा है और इसका कलर जो है बहुत ही अच्छा आता है अगर आप डार्क chocolate यूज़ करेंगे तो। ठीक है, अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तेल ऐड करेंगे वन टेबल स्पून आप कुकिंग ऑयल का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है, अगर आप चाहें तो बटर भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए पाउडर शुगर लिया है हाफ कप। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप लें, क्योंकि हमने यहाँ पर chocolate ऐड किया है 250 ग्राम, तो बहुत ही ज़्यादा मीठा हो जाएगा। ठीक है, बेकिंग ट्रे को यहाँ पर मैंने ग्रीस कर लिया है, इसके ऊपर बटर पेपर भी रख लिया है। इस तरह से आप इसे पोर कर लें। ठीक है, और थोड़ा सा टैप कर लें ताकि इसमें कोई भी ए बबल हो तो वो निकल जाए। ठीक है, इसके ऊपर से हम क्या करेंगे, थोड़े से वॉलनट्स ऐड करेंगे और ग्रेट किया हुआ chocolate ऐड कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही yummy लग रहा है। अब हम यहाँ पर प्री हीटेड अवन में मैंने यहाँ पर इसे रख लिया है। फाइव मिनट्स के लिए मैंने प्री हीट कर लिया था। इसे अब thirty to thirty five minutes के लिए वन एटी डिग्री पर हम रख लेंगे। ये देखिए, अच्छी तरह से हमारा यहाँ पर chocolate fudge बनकर रेडी हो गया है। इसे आप ठंडा कर लें रूम टेम्परेचर पर। ये देखिए, बहुत ही yummy लग रहा है और ये अच्छे से बेक हो गया है। ये देखिए, इसमें हमने chocolate ऐड किया है तो वो chocolate जो है देखिए इस तरह से मेल्ट होकर देखिएगा तो ये अच्छे से बेक हो गया है। ठीक है, अब आप इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लें और इसे डिमोल्ड कर लें कुछ देर के बाद। ये देखिए कितना ज़बरदस्त सा लग रहा है। आप इस तरह से निकाल लें। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये बेक हो गया है और अच्छी तरह से बहुत ही स्पॉन्जी है ये। ठीक है, chocolate जो है अच्छे से मेल्ट हो गया है इसके अंदर।
ये देखें, बहुत ही ईज़िली ये बहुत ही सॉफ्ट है। इस तरह से आप कट कर लें और इन्जॉय करें। घर पर ही आप इसे बनाकर झटपट से रेडी कर सकते हैं। ये देखें, chocolate जो है अच्छे से मेल्ट हो रहा है। ये देखें कितना yummy लग रहा है। इस तरह से आप ज़रूर बनाएं, एंजॉय करें मेरी रेसिपी को, लाइक करें मेरे वीडियो को, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर करें। और मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। Thanks for watching.